नमस्ते बच्चों, आज हम अपनी बाल भारती कक्षा पहली का पेज नंबर ट्वेंटी एट निकालेंगे, अट्ठाईस पेज नंबर, जहाँ पर आपको एक चित्र दिया गया है। यह चित्र आपको समझना है। सबसे पहले इस पाठ का नाम है पाठ पाँच, झंडा। और आप लोग देख भी रहे हैं कि यहाँ पर कुछ इसी तरह का कार्यक्रम मनाया जा रहा है, झंडा ध्वजारोहण का। जिस दिन हमारे दो राष्ट्रीय त्यौहार हैं, आप लोग को पता है, एक पंद्रह अगस्त को होता है और एक छब्बीस जनवरी को। उसी प्रकार यहाँ पर भी ध्वजारोहण का कार्यक्रम चालू है, जहाँ पर आप लोग को यह एक घर जैसा दिखाई पड़ रहा है। सभी लोग को दिख रहा है कि नहीं, ये घर है। और यहाँ पर क्या लिखा गया है, बसेरा। बसेरा, बसेरा यानी क्या है, निवास होता है, जहाँ पर लोग रहते हैं। पर बच्चों, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर कई वृद्ध लोग यानी बूढ़े लोग हैं, है कि नहीं। रहने के लिए जो वृद्ध लोग हैं उन लोग का बसेरा है, यानी वृद्धाश्रम है ये, जो बूढ़े लोगों का आश्रम होता है, जहाँ पर केवल बूढ़े लोग ही रहते हैं। और उनकी मदद करने के लिए कुछ नर्स रखी जाती हैं, कुछ लोग जो समाज सेवा करते हैं उन लोग इनकी सेवा भी करते हैं। ऐसे करके हमारे देश में कई वृद्धाश्रम हैं, जिन लोग का कोई करने वाला नहीं होता है, वो लोग वहाँ जाकर रहते हैं। तो बच्चों, ऐसे यहाँ पर कई वृद्ध लोग दिखाई पड़ रहे हैं और ये वृद्ध भी हैं, दिव्यांग भी हैं। बच्चों की नहीं, किसी का पैर नहीं सही है, किसी का मतलब किसी न किसी अंग के नाते वो अपाहिज जिसको हम कहते हैं, वो उसका अच्छा सा शुद्ध नाम दिव्यांग है। हाँ, तो कई दिव्यांग व्यक्ति भी यहाँ पर हैं। तो बच्चों, यहाँ पर ध्वजारोहण का कार्यक्रम चालू है, जहाँ पर कुछ शिक्षकगण और विद्यार्थीगण भी आए हुए हैं, जो झंडे को सलामी दे रहे हैं। और देखो, यहाँ पर बसेरे के यहाँ से लेके दूसरी इमारत तक पताखाएं भी, पताखाओं से सजाया गया है पूरा पर्यावरण, और कई सुंदर पेड़ भी दिखाई पड़ रहे हैं। और यहाँ पर हमें कुछ सुंदर सी फूलों की रंगोली भी बनाई गई है, जो कि और भी सुशोभित कर रही है इस कार्यक्रम को। तो बच्चों, यहाँ पर आप लोग को कई लोग दिखाई पड़ रहे हैं कि नहीं? और कुछ लोग जो जो व्यक्ति दिव्यांग हैं, कोई कुर्सी पर बैठा है, जो व्हील चेयर होती है दिव्यांग व्यक्तियों के लिए, और कुछ लोगों ने वैसाखी भी ली है। देखो यहाँ पर जो माताएं खड़ी हैं उन्होंने वैसाखी ली हुई है, उनकी सहायता से वे खड़ी हैं। तो बच्चों, यहाँ पर आप लोग को दिखाई पड़ रहा है ना, शिक्षकगण, विद्यार्थीगण सभी लोग आए हुए हैं जो झंडे को सलामी दे रहे हैं। तो बच्चों, यहाँ पर ध्वजारोहण का कार्यक्रम चल रहा है। बच्चों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैं आ, कुछ शब्द को दोहराऊँगी, उन शब्दों को आप लोग को भी वाचन करना है। सबसे पहला शब्द ये है इडली। इडली आप लोग जानते हैं ये खाद्य पदार्थ है इडली। झुंड, झुंड यानी क्या होता है? ग्रुप। अभी देखो ये एक झुंड है, यह झुंड दिखाई पड़ रहा है ना, इसे ही झुंड कहा जाता है। दिरांग, दिरांग, मंगरू, जोड़, कड़ाही, कड़क, झरना, अंडा, प्रातः, सुअम्ब, झंडा, सलामी, वृक्ष, बैसाखी। बैसाखी जैसा कि मैंने बताया कि जो खड़े रहने के लिए जिसकी सहायता लेते हैं उसको बैसाखी कहते हैं। साड़ी, वृद्ध, पुरुष, महिलाएँ, आँगन, चबूतरा, दिव्यांग। तो बच्चों ये सब जितने भी शब्द हैं इस चित्र से संबंधित ही शब्द हैं बच्चों। अब यहाँ पर आनंद और खुशी वृद्धाश्रम गए हैं। बच्चों दिखाई पड़ रहा है आप लोग को आनंद और खुशी यहाँ पर आए हुए हैं। जैसे कि मैंने आप लोग को पहले भी बताया था, ये हमारे शुरू से अंत तक के पाठ में आए हुए हैं। अब यहाँ पर कुछ वाक्य भी है इसी चित्र से संबंधित है जो हम पढ़ेंगे। वृद्धाश्रम में वृद्ध लोग ही रहते हैं। मैंने बताया ना, यहाँ पर केवल वृद्ध लोग, बूढ़े लोग, जिनको हम बूढ़े कह सकते हैं, जिनका कोई करने वाला, संभालने वाला नहीं रहता है, तो उनको, उनकी सहायता के लिए कुछ लोग यहाँ हमेशा उपलब्ध होते हैं और ये वृद्ध लोग उसी आश्रम में आकर रहने लगते हैं। वृद्धाश्रम पताकाओं से सजा है। पताकाएँ आप लोग को दिखाई पड़ रही हैं, ये सुंदर सुंदर कलरफुल रंगीन पताकाएँ हैं जिससे ये पर्यावरण सजाया गया है। फूलों से रंगोली बनाई गई है। दिखाई पड़ रहा है आप लोग को ये रंगोली, इतनी सुंदर रंगोली बनाई गई है फूलों से। ध्वजारोहण का कार्यक्रम मनाया जा रहा है। तो बच्चों ये तो हमें देख के पता चल रहा है कि ध्वजारोहण, यहाँ पे झंडा है, आ, उसका कार्यक्रम। आप लोग ये झंडे को कलर भी कर सकते हैं, पूरा सफ़ेद झंडा है। आप लोग जैसे आप लोग को पता है कि ऊपर फिरोजी कलर रहता है, ऑरेंज कर, केसरी कलर, सॉरी केसरी कलर रहता है और नीचे आ, हमारा हरा कलर रहता है। तो आप लोग इस झंडे को अच्छे से सजा दीजिए कलर करके। अब विद्यार्थी और शिक्षक भी आए हैं। विद्यार्थी और शिक्षक आप लोग को दिखाई पड़ रहे हैं, यहाँ पे विद्यार्थी हैं, यहाँ पे शिक्षकगण हैं।
सभी झंडे को क्या कर रहे हैं? सलामी दे रहे हैं। ध्वजारोहण में दिव्यांग भी शामिल हैं। ध्वजारोहण में दिव्यांग व्यक्ति आप लोग को दिखाई पड़ रहे हैं, ये सब दिव्यांग व्यक्ति हैं, वे लोग भी शामिल हैं। वृद्धाश्रम का परिसर काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो आप लोग को देख के भी पता चल रहा है कि ये परिसर कितना सुंदर लग रहा है, जहाँ पर झंडे को सलामी दी जा रही है और कितना सम्मान मिल रहा है हमारे इस देश के झंडे को। इस, इसी तरह सभी जगह ध्वजारोहण का कार्यक्रम मनाया जाता है। बच्चों, आप लोग ने भी अपने विद्यालय में देखा ही होगा कि किस तरह ध्वजारोहण का कार्यक्रम हर साल मनाया जाता है। तो बच्चों, ये चित्र का वर्णन था जो हमारा यहीं तक था। अब हम इसे अगले पाठ में, अगले क्लास में आगे का मैं पढ़ाऊँगी। अब हम इसको यहीं समाप्त करते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।